मोस्टली हम ऐसे करते हैं कि हम अपने बच्चों को भी बना के दे देते हैं और हस्बैंड को बना के दे देते हैं और ख़ुद नहीं खाते कि यार इनको खिला दो हमारी खैर है, लेकिन ऐसा नहीं करना होता। इससे क्या होता है, मतलब उसके हैंड नहीं रुक रहे थे माशाल्लाह माशाल्लाह से।
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Aniqa's world. I hope you all are good. तो आज की वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ ड्राई फ्रूट paratha. लगा ना इंटरेस्टिंग? क्या आपने कभी ड्राई फ्रूट paratha बनाया है? अगर नहीं बनाया तो चले मिलके बनाते हैं और फिर ईसा को खिलाएंगे कि उसको कैसा लगता है। सबसे पहले जी मैं आपको ingredients बताते चलूँ। इसमें सारे के सारे healthy ingredients use हो रहे हैं और नेचुरल ingredients use हो रहे हैं जो कि बेबी की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इनसे बेबी की ग्रोथ भी बहुत अच्छे से होगी, ब्रेन डेवलपमेंट भी होगी और बेबी का वेट भी गेन होगा और साथ ही साथ बेबी को कभी भी ब्लड की कमी नहीं होगी। है ना मज़े की बात।
तो यहाँ पे जी मैंने पानी को गर्म कर लिया। अब उसके अंदर मैं 7 आलमंड्स ऐड करने जा रही हूँ। पानी को गर्म मैंने इसलिए किया ताकि आलमंड्स जो है वो अंदर से सॉफ्ट हो जाए, उनका छिलका जल्दी से रिमूव हो जाए। तो यहाँ पे जी 5 मिनट्स के बाद आलमंड्स का छिलका सॉफ्ट हो गया था तो मैंने ऊपर से उतार लिया है। इस तरह से जी 7 आलमंड्स हमारे आ जाएंगे। आपको 7 आलमंड्स ही चाहिए। अब हम इसको थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। इस तरह से मैं इसको क्रश कर रही हूँ। तो यहाँ पे जी हम इसको ग्राइंड नहीं कर रहे, बस मैं इसी तरह सिलवट्टे में डाल के इसको अच्छी तरह से क्रश कर लूँगी ताकि इसका थोड़ी सी पेस्ट फॉर्म में आ जाए। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी 2 डेट्स। डेट्स आपको जैसे कि पता है बहुत हेल्दी होती हैं, बच्चों को खून की कमी भी नहीं हो पाती। और इसके अलावा कहते हैं, कहा जाता है कि अगर डेट्स खाने के बाद भी बच्चों को कमज़ोरी है ना, बच्चों या बड़ों को, तो फिर
तो फिर समझ आए जी कि वो डेट्स ही नकली हैं। तो इसलिए जी डेट्स बहुत बहुत ज़्यादा हेल्दी होती हैं, बच्चों की बॉन्ड्स को भी स्ट्रॉन्ग करती हैं और इनको ब्लड की कमी भी नहीं हो पाती। कोई भी ऐसा विटामिन नहीं है जो कि डेट्स में नहीं पाया जाता, जो कि खजूर में नहीं पाया जाता। तो डेट्स के साथ भी आलमंड्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये देखें एक पेस्ट फॉर्म में आ गया। अब एक बहुत ही मज़ेदार सा इंग्रेडिएंट इसके अंदर जाने वाला है जो कि है मिल्क के ऊपर की फ्रेश बलाई, जो कि आप घर में जब मिल्क बॉईल करती हैं ना तो उसके ऊपर इस तरह से बलाई आ जाती है, तो वही आपने डालनी है इसके अंदर। इसके अंदर क्रीम नहीं डालनी, हम फ्रेश फ्रेश चीज़ डालेंगे। तो इसलिए जी मैंने बलाई उतार के इसके अंदर डाल दी है। तकरीबन ये 1 टेबलस्पून बलाई थी, तो ये इसके अंदर डाल देनी है। और अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जी हमारा जो पूरा मटेरियल है ना वो अब रेडी हो गया। इसमें जी सब कुछ आ गया, इसमें कैल्शियम भी आ गया है, आयरन भी आ गया है, बादाम में के जो जो बेनिफिट्स हैं
वो भी आपको पता है, सारी चीज़ें इसके अंदर आ गए। तो अब जी हमारा जो पेस्ट है ना वो बन के रेडी हो गया। जब मैं इसको बना रही थी ना मेरे मुंह में पानी आ रहा था, बहुत ही मज़े का paratha बना था कि मतलब अनएक्सपेक्टेड, मतलब जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था ना कि tasty होगा उससे बहुत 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 ज़्यादा tasty था। तो इस तरह से जी मेरी पेस्ट बन के रेडी हो गई है। अब हम जल्दी से जो घर में आटा होता है ना, गंदम का आटा जिसकी हम रोटी बनाते हैं, तो वो जी मैंने छोटा सा ले लिया है। अब इसके ऊपर हम जो सूखा आटा होता है वो लगा लेंगे और इसको थोड़ा सा बेल लेना है। सूखा आटा अच्छी तरह से लगा लिया और अब इसको थोड़ा सा बेल लेना है, जैसे नॉर्मल हम paratha बनाते हैं ना उसी तरह से बनाना है जैसे नॉर्मल आलू का paratha बनाया जाता है। तो अब जी इसको मैं थोड़ा सा बेल लूंगी, थोड़ा सा बेल के इसको बड़ा कर लेना और फिर इसके अंदर जो हमने पेस्ट बनाया था ना मज़ेदार सा और full of health, full of power, full of energy, सब कुछ है इसके अंदर। अब हम इसको इसके ऊपर लगा लेंगे अच्छी तरह से। इसकी पेस्ट जितनी भी आपने बनाई है ना, ये मैंने एक paratha के इक्वल बनाई थी, mean 7 almonds, 2 dates and 1 tablespoon मलाई। तो इस पेस्ट को हम पूरे paratha के ऊपर लगा लेंगे। तो इस तरह से जी सारा का सारा जो मटेरियल है ना वो आपने सब लगा लेना है। ये मतलब बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं था और मतलब इसमें मिठास थी लेकिन बहुत ही यमी था। तो अब जी इस तरह से आपने इसको फोल्ड कर लेना है और अब हम इसको दोबारा से बेलेंगे। मैंने मोस्टली ना हैंड की हेल्प से ही उसको parathay की शेप दे ली थी। दोबारा से मैं सूखा आटा लगाऊंगी और फिर इस तरह से मैंने हैंड से ही प्रेस कर करके ना उसको काफ़ी हद तक parathay की फॉर्म में ले आई थी। थोड़ा सा बेल लें और जी ये हमारा जी paratha डन है। अब हमने तवे पे आपने पहले ही फ्लेम ऑन करके रखनी है, स्लो मीडियम फ्लेम। तो तवा जो है वो थोड़ा थोड़ा सा गर्म होगा, एक बहुत ज़्यादा फ्लेम नहीं करनी ताकि वो जलने ना पाए। इसको हम मीडियम फ्लेम पे ही कुक करेंगे। तो अब जी ये मेरा paratha बन के रेडी हो गया, इसको मैं तवे पे डालने जा रही हूँ। तो इस तरह से जी थोड़ा सा कुक करने के बाद अलटते पलटते हुए इसको पका लें और इसके ऊपर आपने कोई भी डालडा घी या कुकिंग ऑयल वगैरह यूज़ नहीं करना। इसके ऊपर हम लगाएंगे वन एंड ओनली देसी घी ताकि बच्चों को और ज़्यादा एनर्जी मिल पाए। तो इसके ऊपर जी हमने देसी घी लगा दिया है, अच्छी तरह से इसके ऊपर लगा लेंगे, बैक साइड पे भी आ जाएगा और फ्रंट पे भी आ जाएगा। तो इस तरह से हमने अच्छी तरह से इसको कुक कर लेना है, दोनों साइड पे गोल्डन ब्राउन सा कलर देना है। तो इस तरह से जी बच्चों के लिए ज़रूर बनाया करें और आप खुद भी ज़रूर खाया करें, क्योंकि मदर्स को भी एनर्जी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। उनकी बैक में पेन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मदर्स एक्टिव होंगी तो ही वो बच्चों का अच्छे से ख्याल रख पाएंगी और बच्चों को खिला पाएंगी। मोस्टली हम ऐसे करते हैं कि हम अपने बच्चों को भी बना के दे देते हैं और हस्बैंड को बना के दे देते हैं और खुद नहीं खाते कि यार इनको खिला दो हमारी खैर है, लेकिन ऐसा नहीं करना होता। इससे क्या होता है,
मदर्स की बोन्स जो हैं वो वीक होती जाती है, क्योंकि मदर्स को ज़्यादा कैल्शियम आयरन वगैरह चाहिए होता है, क्योंकि उन्होंने babies भी पैदा किए होते हैं, वो घर का सारा दिन काम भी करती हैं और उनकी हड्डियां वीक हो जाती हैं और ऊपर से वो ऐसी हेल्दी चीज़ें खाती भी नहीं है। ऐसी हेल्दी चीज़ें जो होती हैं ना वो बना बना के अपने babies को, अपने हस्बैंड को खिलाती रहती हैं और ख़ुद खाती नहीं है, और फिर उनकी सेहत ख़राब हो जाती है और वो पूरा दिन काम करने के बाद थकी थकी सी रहती हैं। तो इसलिए थका थका रहने का कोई फ़ायदा नहीं है, थोड़ी सी और मेहनत करें, हस्बैंड के लिए भी बनाएं, बच्चों के लिए भी बनाएं और अपने लिए ज़रूर बनाएं और ख़ुद भी खाया करें ताकि आपको अच्छे से एनर्जी मिले। तो यहाँ पे जी मैं आपको paratha बन के रेडी हो गया। अब मैं इसको तोड़ के दिखाने लगी हूँ, बहुत ही ज़्यादा मज़े का था। इसके अंदर ये देखें जी डेट्स और सारे ड्राई फ्रूट्स, मतलब एक होता है ना कि एक्स्ट्रा मीठा, तो वो नहीं था। तो अब हम ईसा को खिलाते हैं, ईसा को भी बहुत पसंद आया था। तो यहाँ पे जी ईसा ने बहुत बहुत ज़्यादा इंजॉय करके खाया, वो मतलब उसके हैंड नहीं रुक रहे थे, माशाल्लाह माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से खा रहा था। जो मेरा बेबी हाशिर है ना, उसको सिर्फ नमकीन चीज़ें पसंद है, वो ना बड़ी मुश्किल से न्यू चीज़ें ट्राई करता है। तो मैंने ईसा को दिया तो वही खा रहा था, उसके पास मतलब हाशिर खेल रहा था, उसको ना बिठा के बड़ी मुश्किल से खिलाना पड़ता है। और ईसा माशाल्लाह से ऐसा है कि वो खुद ब खुद खा लेता है, इसको स्टार्टिंग से ही आदत है, क्योंकि जो फर्स्ट बेबी होता है ना उसकी हम बहुत ज़्यादा केयर कर रहे होते हैं, उसको हम एक्स्ट्रा अटेंशन दे रहे होते हैं ना, तो वो इसलिए पूरी लाइफ ना वो ज़रा सेंसिटिव सा ही रहता है। और दूसरा वाला बेबी ना हमेशा माशाल्लाह से एक्टिव होता है।
लास्ट में एक इम्पॉर्टेंट बात करूंगी यार, आप लोग बच्चों के वेट को लेके इतना क्यों पोसेसिव होते हैं कि बच्चे का वेट गेन हो जाए, वेट गेन हो जाए, बच्चा मोटा ताज़ा हो जाए, मोटा ताज़ा हो जाए। बच्चे को मोटा ताज़ा करने पे फोकस ना किया करें, बल्कि बच्चों के एक्टिव एनर्जेटिक होने पे फोकस किया करें, ताकि बच्चे इंटेलिजेंट हो, उनका ब्रेन अच्छे से डेवलप हो और वो हर चीज़ में अच्छे से पार्टिसिपेट करे। तो इसके लिए बच्चों को इस तरह का ड्राई फ्रूट paratha बना के दें ताकि बच्चों की जो ब्रेन डेवलपमेंट है ना वो अच्छे से और बच्चे अच्छे से ग्रो करें। और सिर्फ बच्चों को नहीं बना के देना, साथ में मदर्स ने खुद भी खाना है, क्योंकि मदर्स को इसकी बहुत ज़रूरत है। ऑब्वियसली बच्चे पैदा किए हैं, बॉडी में ताकत तो चाहिए, तो खुद भी हेल्दी चीज़ें ज़रूर खाया करें। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसका लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो don't forget to subscribe and also press the bell icon ताकि आपको सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।